नमस्कार दोस्तों, signal and system lecture series में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में एक और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री दे रखा है, stable system is given to you, H of Z which is equal to two minus three by two Z inverse divided by one minus two Z inverse into one plus one by two Z inverse. H of Z है यानी हमारा ये ट्रांसफ़र फंक्शन दे रखा है किसी भी सिस्टम का, और वो सिस्टम बता रखा है कि स्टेबल है। तो अब यहाँ को इनवर्स जेड ट्रांसफॉर्म निकालना है, एच ऑफ एन आपको निकालना है। तो सबसे पहले आपको बता रखा है कि जेड इनवर्स टर्म्स जो हैं उनको आप ख़त्म कर लीजिए। तो जो एच ऑफ जेड है वो बना आपका, अगर आप जेड इनवर्स को वन अपॉन जेड लिखेंगे और फिर एलसीएम लेंगे तो ये बन जाएगा आपका two Z minus three by two, और जो डिवीजन में जेड है वो डिनोमिनेटर में लिख देंगे। इस फैक्टर को सोल्व करेंगे तो z inverse one by Z लिखेंगे तो ये बनेगा z minus two divided by z, तो वो आपका ऊपर चला जाएगा। इस फैक्टर को मैं सोल्व करूंगा तो वन बाई टू जेड हो जाएगा। तो अगर मैं z, अ, एल सी एम लूँ तो ये बन जाएगा z plus one by two divided by z, यानी वो z भी आपका नोमिनेटर्स तक पहुंच जाएगा। अब इसके बाद ये z और ये z कैंसिल आउट हुआ और h ऑफ z, इस z को हम इसके डिवीजन में ले जाएं। मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि जो पार्शियल फ्रैक्शन मेथड है वो डिवाइड बाय z प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। तो ये बन जाएगा two z minus three by two divided by z minus two into z plus one by two. अब ये नीचे दो फैक्टर हैं, ऊपर सिर्फ एक फैक्टर है, तो पार्शियल फ्रैक्शन मेथड्स के अकॉर्डिंग इस फैक्टर के लिए a कंसिडर कर लो, a upon z minus two plus इस फैक्टर के लिए b कंसिडर कर लो, b upon z plus one by two. अब फाइनली क्या होगा, h of z by z that is numerators, ये दोनों डिनोमिनेटर फैक्टर्स हैं, यहाँ भी एलसीएम लेंगे, डिनोमिनेटर फैक्टर्स हो जाएंगे जो कि कैंसिल आउट होंगे। तो ये बना two z minus three by two which is equal to, इसके साथ ये मल्टीप्लाई होगा, इसके साथ ये मल्टीप्लाई होगा, तो a into z plus one by two plus b into z minus two multiply. अब यहाँ a की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए इस फैक्टर को जीरो करना पड़ता है, तो यहाँ पे आप z is equal to two put कर देंगे। लेफ्ट साइड जब टू पुट करेंगे तो कितना बनेगा आपका, ध्यान दीजिए, यहाँ कितना है two, two two four minus three by two कितना होता है one point five, which is equal to A, और यहाँ कितना है two plus one by two that is point five, तो ये बनेगा टू पॉइंट फाइव। यहाँ से टू पॉइंट फाइव बचा और यहाँ टू पॉइंट फाइव है, यानी ए की वैल्यू बेटा यहाँ से वन आ चुकी है।
अगर आप z की वैल्यू को minus one by two put करेंगे तो कितना होगा, यहाँ two into minus one by two that is minus one minus one point five, तो कितना बनेगा माइनस टू पॉइंट फाइव। ये फैक्टर आपका यहाँ जीरो हो चुका है। Z को आप minus one by two put करोगे, प्लस वन बाई टू सारा जीरो हो जाएगा। तो b आपका क्या है, minus one by two that is minus point five minus two, तो ये कितना बना minus two point five is equal to B कितना हुआ माइनस टू पॉइंट फाइव, जिससे आपका कैंसिल आउट हुआ, यहाँ से b बेटा वन आ चुका है। तो a की वैल्यू भी वन है और b की वैल्यू भी वन है, a और b आप यहाँ पुट करेंगे तो h of z divide by z आपका क्या बना, one divided by z minus two plus one divided by z plus one by two. अब आप पूरी इक्वेशन को z से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ से ये जो z है ये कैंसिल आउट हो गया, h of z बचा और यहाँ बचा z divided by z minus two plus z divided by z plus one by two, right. अब इस इक्वेशंस को मैं ऊपर लिखूंगा और बहुत ही ईजी तरीके से पूरे कॉन्सेप्चुअल तरीके से इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो ये देखिए h of z यहाँ आ चुका है आपका, that is z divided by z minus two plus z divided by z plus one by two. देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में z माइनस टर्म्स हमारी एक स्टैंडर्ड टर्म होती है, तो इसको z माइनस समथिंग बनाने के लिए मैं क्या लिखूंगा, h of z first term हमारी स्टैंडर्ड रूप ले चुकी है z divided by z minus two plus इसको हम लिखूंगा z divided by z minus of minus one by two. Okay, minus minus आपका प्लस हो जाता है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब यहाँ जो दे रखा है उसकी तरफ फोकस कर लीजिए। यहाँ बता रखा है कि आपका जो सिस्टम है ना वो स्टेबल सिस्टम है, तो यहाँ मैं लिखूंगा कि जो स्टेबल सिस्टम है वो क्या होता है। स्टेबल सिस्टम हंड्रेड परसेंट आपका यूनिट सर्कल को इंक्लूड करता है आर ओ सीज में, तो जो यूनिट सर्कल होगा वो इंक्लूड होगा, ठीक है। आर ओ सीज क्या है, यहाँ से z ग्रेटर देन टू अगर करूँगा तो डेफिनेटली यूनिट सर्कल अलाउड नहीं होगा। तो यानी इनडायरेक्टली यहाँ इस फैक्टर से ये पता लगता है कि जो मेरी आर ओ सी है z वो हमेशा दो से तो कम ही होगी, ठीक है। तो आर ओ सी जो है that must be less than two, less than two होगी तभी कुछ चांसेस हैं कि वो यूनिट सर्कल को इंक्लूड कर सके। ये क्या है, ये यहाँ पे आपका जो फैक्टर पोल है वो माइनस वन बाई टू, अगर मैं मैग्नीट्यूड की बात करूँ तो वन बाई टू है, तो यानी इस फैक्टर से जो आर ओ सी पे कंक्लूजन आया तो z must be greater than one by two होगा। तो अब एक चीज़ देख लीजिए, कोई चीज़ वन बाई टू से बड़ी है और टू से छोटी है तो डेफिनेटली वो यूनिट सर्कल यानी z equal to one को ज़रूर इंक्लूड करेगी। तो इसका मतलब स्टेबल सिस्टम देने का मतलब इनडायरेक्टली ROC की अंडरस्टैंडिंग्स पूछी गई है आपसे, जिसका आपको पता होना चाहिए। कुछ बच्चे कहेंगे सर ऐसे ले सकते हैं z greater than two, z greater than one by two, तो अगर दोनों ग्रेटर हैं तो ओवरऑल z greater than two ही होगा। जैसे ही z greater than two होगा वो यूनिट सर्कल को इंक्लूड नहीं करेगा, यानी जो सिस्टम है वो आपका अनस्टेबल सिस्टम होगा। लेकिन दे रखा है स्टेबल सिस्टम, इस बेसिस पे आपको ROCs की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए जिससे आप करेक्ट आंसर निकाल सकें। तो z less than two, तो इसके लिए क्या है, कौन सा फार्मूला यूज होगा? देखिए z divided by z minus a। अगर कोई कहे कि मेरा जो z है वो a से लेस है तो इसका Inverse Z Transform क्या होता है, माइनस साइन लिखूंगा, a, a की पावर n लिखूंगा, u of minus n minus one लिखूंगा, ठीक है। और अगर आपका फॉर्म है z divided by z divide by z minus a और आपकी ROC मान लीजिए a से बड़ी है, इस केस में इसका जो स्टैंडर्ड फार्मूला है Inverse Z Transform वो क्या होता है, a की power n into u of n। अब यहाँ से इसकी ROC हम निकाल चुके, इसकी ROC निकाल चुके विद the given condition. तो इसका मतलब अब हम लिखेंगे टेकिंग, क्या लिखेंगे, टेकिंग z inverse, इन प्रॉपर्टीज दोनों का यूज करके। तो h of z converts into h of n now. ये देखिए z divide by z minus two, तो प्लस साइन है तो डेफिनेटली यहाँ नेगेटिव साइन आएगा क्योंकि ये less z less than a property को फॉलो करेगा, z less than two को फॉलो करेगा। तो माइनस टू की power n into u of minus n minus one, यहाँ क्या है, पॉजिटिव साइन। अब यहाँ ROC क्या है, z वन बाई टू से ग्रेटर है, यानी ये प्रॉपर्टी फॉलो होगी। तो यहाँ a क्या है, a है आपका माइनस वन बाई टू, तो माइनस वन बाई टू की power n into u of n। ये बेटा आपका फाइनली आंसर आ चुका है। I hope आपको बहुत अच्छे से अब समझ आ चुका है कि स्टेबल दे दिया जाए, कोजल दे दिया जाए, इनडायरेक्टली वो ROC की अंडरस्टैंडिंग आपसे चाहता है। I hope अब ये क्वेश्चन आपको बहुत ईजिली समझ आ चुका है। आप ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस भी कर सकते हो। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.